दोस्तों, मैं Deepak patel आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel super concept all exam में। दोस्तों, आज हम राष्ट्रपति का part 5 पढ़ेंगे। पार्ट 4 में हमने दोस्तों आप सभी को राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में कुछ बताया था, दो तीन शक्तियाँ। दोस्तों आज हम आ, part 5 में एक दो शक्तियाँ और पढ़ेंगे, उसके बाद हम कुछ राष्ट्रपति पर क्वेश्चन करेंगे। दोस्तों ये आज का हमारा राष्ट्रपति का लास्ट टॉपिक है, यानी कि लास्ट, लास्ट स्टेज पे पहुंच चुके हैं। राष्ट्रपति का लास्ट स्टेज यहीं पर, इसके बाद राष्ट्रपति खत्म हो जाएगा, उसके बाद हम आप लोगों को उपराष्ट्रपति के बारे में पढ़ाएंगे। ठीक है दोस्तों, चलते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। दोस्तों राष्ट्रपति की शक्तियाँ हम पढ़ रहे थे, ये देखते हैं राष्ट्रपति की शक्तियों में और कि, और कौन कौन सी शक्तियाँ हैं। दोस्तों राष्ट्रपति की शक्तियाँ ये है, इसमें दोस्तों नंबर 4 पर है वित्तीय शक्तियाँ, फाइनेंशियल पावर जिसे हम बोलते हैं। तो दोस्तों इसमें क्या है दोस्तों, इसमें है अनुच्छेद आर्टिकल 112 में, एक सौ बा-, आर्टिकल 112 में दोस्तों वित्तीय शक्तियों के यानी फाइनेंशियल पावर के बारे में बताया गया है। दोस्तों इसमें क्या कहा गया है, यदि, यदि संसद का सत्र, यदि संसद का सत्र शुरू होता है, यदि संसद का सत्र शुरू होता है तो, तो संसद के सत्र में, यदि संसद का सत्र शुरू होता है तो संसद के सत्र में या सत्र के पहले, या सत्र के पहले, सत्र के प्रारंभ में राष्ट्रपति बजट पेश करता है। इसका कह-, कहने का मतलब है दोस्तों कि अनुच्छेद 112 में वित्तीय शक्तियों के बारे में कहा गया है। इसमें कहा गया है कि दोस्तों यदि, यदि स-, राष्ट्रपति कोई संसद में सत्र शुरू करता है, यदि संसद में एक, यदि संसद का सत्र, मान लो संसद का कोई सत्र शुरू हो गया और उसमें और संसद में राष्ट्रपति ने मतलब संसद शुरू होने से पहले या शुरू होने के बाद ना, मतलब सत्र शुरू होने प्रारंभ में या पहले राष्ट्रपति कोई बजट पेश करता है। सत्र में क्या होता है, वित्तीय शक्तियों में यही होता है कि वह राष्ट्रपति एक बजट पेश करता है, वो भी संसद के सत्र शुरू होने से पहले या प्रारंभ में, उसके पहले भी शुरू करता है या फिर, उम, सत्र शुरू हो जाए तब, पहले या बाद में कह सकते हैं। ठीक, चलिए देखते हैं आगे। आगे दोस्तों अनुच्छेद 280 में क्या कहा गया है। अनुच्छेद 280 में कहा गया है कि दोस्तों राष्ट्रपति वित्त आयोग का गठन भी करता है। राष्ट्रपति वित्त आयोग का गठन भी करता है, वो भी 5 साल के लिए। दोस्तों राष्ट्रपति जो होता है वो वित्त आयोग का गठन करता है, वो भी 5 साल के लिए। ठीक, अगला दोस्तों हमारा है पांचवा, सैन्य शक्तियाँ। सैन्य शक्ति में दोस्तों हम क्या देखते हैं कि दोस्तों ये इस, ये इसके बारे में अनुच्छेद 53 खंड 3 में कहा गया है। सैन्य शक्तियों के बारे में अनुच्छेद 53 खंड 3 में कहा गया है, बताया गया है इसके बारे में।
दोस्तों देखते हैं कि इस अनुच्छेद में यह यह बताया गया है, मतलब इस अनुच्छेद में यह इसके अंतर्गत यह बताया गया है कि राष्ट्रपति तीनों सेनाओं, राष्ट्रपति जो तीन सेनाएँ हमारी होती हैं जल थल वायु, उनका अध्यक्ष होता है, राष्ट्रपति उनका अध्यक्ष होता है। जो राष्ट्रपति होता है वो तीनों सेनाओं का अध्यक्ष होता है। सैन्य शक्तियों में दोस्तों बताया गया है या सैन्य शक्तियों के बारे में अनुच्छेद तिरपन खंड तीन में कहा गया है। इसमें कहा गया है कि राष्ट्रपति जो होता है हमारा वो तीनों सेनाओं का अध्यक्ष होता है, यानी जल थल वायु, तीन सेनाएँ हमारी होती है ना। दोस्तों देखते हैं हम कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट्स। इम्पोर्टेंट फैक्ट्स में दोस्तों इम्पोर्टेंट फैक्ट्स में हम देखते हैं कि पद पर मृत्यु कौन कौन थे वो जिनकी पद पर ही मृत्यु हो गई थी। तो दोस्तों नंबर एक है जाकिर हुसैन, दूसरे हैं फ़खरुद्दीन अली अहमद, दूसरे कौन है हमारे फ़खरुद्दीन अली अहमद। ये दो थे जिनकी पद पर ही मृत्यु हो गई थी। अब अगला देखते हैं, अगला फैक्ट है हमारा दूसरे चरण की मतगणना। चलो दोस्तों हमारा जो दूसरे चरण की दूसरी वोटिंग हुई थी, दूसरी चरण की जो मतगणना हुई थी, उसमें क्या हुआ था कि बीबी गिरी 1969 में 50 परसेंट वोट से जीते थे। जो बीबी गिरी थे वो 1969 में दूसरे चरण में, वो भी 1969 में पचास परसेंट, पचास दशमलव दो परसेंट वोट से जीते थे। और 1969 में जब राष्ट्रपति का चुनाव लड़ा गया, 1969 में जब राष्ट्रपति का चुनाव लड़ा गया था तो बीबी गिरी के खिलाफ एन संजीव रेड्डी और नीलम संजीव रेड्डी खड़ी हुई थी। जब 1969 में राष्ट्रपति का चुनाव लड़ा गया था तो बीबी गिरी के खिलाफ दो लोग खड़े थे, एक एन सं, एन संजीव रेड्डी, एक थे नीलम संजीव रेड्डी। ये दो लोग थे जिन्होंने <clears throat> जो उनके खिलाफ खड़े थे। एन इनके नाइनटीन सिक्सटी नाइन में जब राष्ट्रपति का चुनाव लड़ा गया था तो बीबी गिरी के खिलाफ एन संजीव रेड्डी, या आप लोग बोल सकते हैं नीलम संजीव रेड्डी, उन्हीं के नाम है, एन संजीव रेड्डी या नीलम संजीव रेड्डी खड़ी हुई थी उनके खिलाफ, एक ही लोग हैं।
उनका एन संजीव रेड्डी मतलब उनका नाम है नीलम संजीव रेड्डी। ठीक, वीवी गिरी दूसरे चरण से जीते थे और वीवी गिरी दूसरे चरण से जीत गए थे। अगर दोस्तों आप लोगों से पूछा जाए सबसे युवा राष्ट्रपति कौन बने थे, तो दोस्तों आप लोग बताएँगे एन संजीव रेड्डी यानी कि नीलम संजीव रेड्डी थे। ये 25 जुलाई को शपथ ग्रहण किए थे और ये निर्विरोध जीते गए थे। ये निर्विरोध यानी कि किसी, किसी भी विरोध के विरोध किसी भी विरोध से ये चुने गए थे, कोई विरोध इन पर नहीं होता है, ये डायरेक्ट ही चुने गए थे। ठीक, और ये हमारे देश के युवा नेता थे सबसे, और इन्होंने 25 जुलाई को ही शपथ ग्रहण किया था। तभी से 25 जुलाई को सभी शपथ ग्रहण करते हैं सभी राष्ट्रपति, तभी से ही 1969 में ना। तो दोस्तों अब हम करते हैं अपना टेस्ट, चलिए देखते हैं टेस्ट में क्या है। दोस्तों पहला नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्य, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों के नामांकन का नियम किस देश के संविधान से लिया गया है? राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों का नामांकन का नियम किस देश के संविधान से लिया गया है? कौन से देश के संविधान से नामांकन का संविधान, नामांकन का संविधान लिया गया है? तो दोस्तों यह आयरलैंड के संविधान से। किसके? आयरलैंड के। ठीक, नंबर टू क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपात स्थिति की घोषणा किए जाने के बाद, राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपात स्थिति की घोषणा किए जाने के बाद किस अवधि तक उसका अनुमोदन किस अवधि तक उसका अनुमोदन संसद के प्रत्येक सदन द्वारा हो जाना चाहिए? राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपात स्थिति की घोषणा किए जाने के बाद किस अवधि तक, घोषणा जब राष्ट्रपति कर देता है तो किस अवधि तक उसका अनुमोदन संसद के प्रत्येक सदन में हो जाना चाहिए? मतलब जो कुछ वो मतलब कि कुछ फैसला वो लेगा जो जारी करेगा, वो संसद में कितने दिनों तक, कितने दिनों में वो संसद में उसकी मतलब उसके बारे में बता देना चाहिए, उसके बारे में जानकारी हो जानी चाहिए। तो दोस्तों वो है एक माह के भीतर। ठीक, एक माह के भीतर संसद में उसे बता देना चाहिए। तो नंबर दोस्तों तीसरे पर है, भारतीय संविधान के अनुसार कार्यपालिका का प्रमुख कौन होता है? भारतीय संविधान के अनुसार कार्यपालिका का प्रमुख कौन होता है? तो दोस्तों एक अनुच्छेद है 52, उसके अंदर कहा गया है कि कार्यपालिका का प्रमुख राष्ट्रपति होता है। आप लोगों ने पढ़ा ही है, पीछे हमने पढ़ाया है, वही है।
अनुच्छेद फिफ्टी टू के अंदर कहा गया कार्यपालिका का प्रमुख राष्ट्रपति होता है, ठीक। नंबर चार है, भारत का राष्ट्रपति किस एक अभिन्न भाग है? भारत का जो राष्ट्रपति है वो किसका एक अभिन्न भाग है? तो दोस्तों आप लोग जानते ही संसद का, संसद के तीन सदन होते हैं ना, संसद के तीन सदन, राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति। ये संसद के तीन सदन है, संसद के सदन है, मतलब अभिन्न भाग है उसका, संसद का। दोस्तों हमने जितने भी क्वेश्चन लिए हैं वो सब हमने आपको पीछे लेक्चर में पढ़ाए हैं। तो दोस्तों एक लोग एक बार आप लोग ध्यान से वीडियो को देखकर तब क्वेश्चन अपने मन से कीजिएगा, ठीक। नंबर पाँच पर दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन कौन भारत के सदन के दोनों सदनों में से, निम्नलिखित में से कौन भारत के सदन के दोनों सदनों में से किसी का भी सदस्य नहीं होता है? मतलब कि निम्नलिखित में से कौन भारत, भारत के संसद के, जो भारत के दो संसद के दोनों सदन यानी कि राष्ट्र, राज्यसभा और लोकसभा जो दोनों सदन हैं भारत के संसद के, तो उसके उस कौन है जो उसका सदस्य नहीं होता है? लेकिन उसमें संसद में तो राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति नहीं होते हैं, लेकिन राज्यसभा और लोकसभा के सदस्य कौन नहीं होता है? राष्ट्रपति जो होता है उस, उसमें होता है, लेकिन राष्ट्रपति संसद का सदस्य होता है, लेकिन लोकसभा और राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है। ये लोग आप, आप लोग ये ध्यान दीजिएगा, ठीक। नंबर छः पर दोस्तों, भारत संविधान के अनुसार केंद्रीय मंत्री किस इच्छा, किसकी इच्छा रहने तक पद, पद संभालेंगे? कहा था, कह कहा गया है कि भारत संविधान के अनुसार केंद्रीय मंत्री, जो हमारे केंद्रीय मंत्री हैं, उस किसकी इच्छा रहने तक पद संभालेंगे संविधान के अनुसार? तो भारत के राष्ट्रपति, राष्ट्रपति जब तक चाहेगा तब तक केंद्रीय मंत्री उसके पद को संभालेंगे, ठीक। नंबर सात पर है दोस्तों कि राज्यसभा के लिए राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्य नामित किए जाते हैं? नॉमिनित मतलब कितने सदस्य का नाम लिया जाता है राज्यसभा के लिए राष्ट्रपति द्वारा? राज्यसभा में जो सदस्य नॉमिनित होते हैं वो राष्ट्रपति द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा कितने सदस्य द्वारा होता है? तो दोस्तों वो बारह सदस्य होते हैं, ठीक। अगला है दोस्तों नंबर आठ है कि राष्ट्रपति पद में रिक्त की स्थिति में उपराष्ट्रपति अधिकतम कितनी अवधि के लिए राष्ट्रपति के तौर पर कार्य कर सकता है? इसका मतलब है दोस्तों कि कि राष्ट्रपति पद के, जो राष्ट्रपति पद है अगर रिक्त हो जाए, ठीक, खाली हो जाए, स्थिति में उपराष्ट्रपति अधिकतम, उपराष्ट्रपति जो होता है वो अधिकतम कितनी अवधि के लिए राष्ट्रपति के तौर पर कार्य कर सकता है? मतलब अगर राष्ट्रपति का पद रिक्त हो गया है तो उपराष्ट्रपति उसका पद संभालेगा। अगर उपराष्ट्रपति भी नहीं है तो हमने बताया था कि मुख्य देश का मुख्य न्यायाधीश, भारत का मुख्य न्यायाधीश उसकी उसका पद संभालेगा। लेकिन यहाँ पर कह रहा है कि राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए तो उपराष्ट्रपति कितने वर्षों तक उसका, उसकी कितनी अवधि तक या कितने वर्षों तक उस राष्ट्रपति उसका पद उपराष्ट्रपति उसका पद संभालेगा। तो दोस्तों छः माह का, छः माह तक, ठीक। नंबर नाइन पर है, जब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों का पद एक साथ खाली हो तो राष्ट्रपति पर पद पर अस्थाई रूप से, अस्थाई रूप से, यहाँ पर देखिए अस्थाई, अस्थाई नहीं, अस्थाई रूप से कौन काम कर सकता है? तो भारत का मुख्य न्यायाधीश। इसका मतलब अगर यहाँ पर अस्थाई होता तो मुख्य न्यायाधीश अस्थाई रूप से काम नहीं कर सकता है ना, तो कार्यवाहक चुना जाता है। तो वो पूछ रहा है अस्थायी रूप से, तो भारत का मुख्य न्यायाधीश, ठीक। दोनों पद जब खाली हो, यानी कि राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति दोनों का पद खाली हो, तब ऐसी स्थिति में कार्यवाहक राष्ट्रपति चुना जाता है। मैंने बताया था ना, चुने गए थे कौन कौन चुने गए थे दोस्तों? तो डॉक्टर जाकिर हुसैन की मृत्यु हो गई थी, तो तो भारत का मुख्य न्यायाधीश कार्यवाहक राष्ट्रपति चुना गया था, यानी कि एम हिदायतुल्ला उस समय भारत के मुख्य राष्ट्रपति वो मुख्य न्यायाधीश थे ना। डॉक्टर जाकिर हुसैन की मृत्यु हो गई तो इन्हें को ही कार्यवाहक राष्ट्रपति चुना गया था दोनों का पद रिक्त होने के बाद, ठीक। तो नंबर टेन पर है, भारत के राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग की नियुक्ति कितने वर्षों के लिए की जाती है? भारत के राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग, अभी हमने पढ़ाया था वित्त वित्त आयोग की नियुक्ति कितने वर्षों के लिए की जाती है? तो दोस्तों आर्टिकल है 280, 280 के द्वारा कहा गया है कि दोस्तों वित्त आयोग की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा पाँच वर्षों के लिए की जाती है। ये हमने आपको पीछे भी बताया है, 280 में इसका प्रावधान है और इसके बारे में कहा गया है राष्ट्रपति पाँच वर्षों के लिए की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा वित्त आयोग के गठन, ठीक। नंबर ग्यारह पर दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, भारत के भारत के आकस्मिकता निधि का संरक्षक कौन है? तो दोस्तों अनुच्छेद टू दो सौ सड़सठ में कहा गया है कि दो सौ सड़सठ के तहत कहा गया है कि दोस्तों आकस्मिकता निधि का संरक्षक राष्ट्रपति होता है, ठीक। नंबर बारह पर दोस्तों कहा गया है कि संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कितनी किसके द्वारा की जाती है? जो संघ संघ लो, लोक सेवा आयोग है, संघ लोक सेवा आयोग जो के जो सदस्य होते हैं उनकी नियुक्ति कितने वर्षों के द्वारा, मतलब कितनी नियुक्ति की किसके द्वारा की जाए, कौन करता है उसकी नियुक्ति? तो हम जानते हैं कि संघ लोक सेवा की नियुक्ति अनुच्छेद 316 के तहत की जाती है।
क्योंकि अनुच्छेद 315 से लेकर 323 तक यूपीएससी का वर्णन है, यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, ठीक, यूपीएससी का मतलब होता है फुल फॉर्म। और अनुच्छेद 316 के तहत संघ लोकसभा लोक सेवा आयोग का के सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। तो जो हमारा राष्ट्रपति होता है वो संघ लोक सेवा आयोग का नियुक्ति करता है। इसके बारे में दोस्तों 316 में कहा गया अनुच्छेद। ठीक ठीक। नंबर तेरह पर दोस्तों, निम्न में से भारत के वह राष्ट्रपति कौन है जो दो बार राष्ट्रपति पद पर रहे हैं, रहे थे? तो कह रहा है कि दोस्तों निम्न में से भारत के वह राष्ट्रपति कौन से हैं, वे कौन से राष्ट्रपति हैं जो दो बार राष्ट्रपति पद पर रहे थे? हमने बताया था आपको डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कौन है दोस्तों? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो nineteen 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 fifty में, नाइनटीन फिफ्टी से नाइनटीन सिक्सटी टू तक इन्होंने पद संभाला था। दो बार, दो बार चुने गए थे, ठीक। अब नंबर चौदह पर है, निम्नलिखित में से किसके पास भारतीय, निम्नलिखित में से किसके पास भारतीय सुरक्षा बलों पर सर्वोच्च कमान प्राप्त है? कहना है दोस्तों, इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से कि किसे, किसके पास, किसके पास भारतीय सुरक्षा बलों का सर्वोच्च कमान प्राप्त है? कौन है वो जो, तो हमने आपको भी बताया है सैन्य शक्तियों में ना कि सुरक्षा बलों की यानी कि थल, जल, थल और वायु, इन सब के अध्यक्ष किसे बनाया गया? राष्ट्रपति को। तो राष्ट्रपति ही है जो इसके बलों के सर्वोच्च कमान उसे प्राप्त है, अधिकार प्राप्त है, ठीक, एक प्रकार से। तो दोस्तों नंबर पंद्रह पर क्या गया है कि निम्नलिखित में से वे, निम्नलिखित में से वे से वे ना व्यक्ति कौन है, निम्नलिखित में से वे व्यक्ति कौन है जो अनुच्छेद एक सौ तिरालीस के अधीन किसी मामले को सलाहकारी राय के लिए भारत के उच्चतम न्यायालय को भेज सकते हैं। निम्नलिखित में से वे व्यक्ति कौन हैं जो अनुच्छेद एक सौ तिरालीस के अधीन किसी मामले, अनुच्छेद एक सौ तिरालीस के कोई भी मामला हो, मामले को सलाहकारी या राय के लिए भारत के उच्चतम न्यायालय को भेज सकते हैं। तो भारत के राष्ट्रपति हैं जो कोई भी अधीन मामले, कोई भी मामला या कोई भी सलाहकारी बात हो तो उसके बारे में राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय को भेज सकता है, ठीक, फैसला। दोस्तों नंबर सोलह पर है, देश की सशस्त्र सेनाओं, देश की सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर इन चीफ कौन है? देश की सशक्त सेनाओं के सर्वोच्च कमांडर इन चीफ कौन है? तो हमने सैन्य शक्ति में पढ़ा ही दिया है, राष्ट्रपति होता है।
सेनाओं की बात आ जाए तो राष्ट्रपति, ठीक। नंबर सत्रह, निम्न में से वह कौन व्यक्ति था, निम्न में से वह कौन व्यक्ति था जिसे भारत के राष्ट्रपति के रूप में निर्विरोध चुना गया था? तो अभी हमने आपको पीछे बताया ही है कि निम्न में से वह वह व्यक्ति कौन था जिसे भारत के राष्ट्रपति के लिए निर्विरोध चुना गया था, बिना किसी विरोध पर। तो दोस्तों वो हमारे हैं डॉक्टर एन संजीव रेड्डी। कौन? एन संजीव रेड्डी, यानी नीलम संजीव रेड्डी, ठीक, निर्विरोध चुने गए थे ना। अट्ठारह नंबर पर है दोस्तों, भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग की विधि अपनाई गई। जो भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग विधि अपनाई जाती है दोस्तों, तो यह यह प्रावधान हमने किस देश से लिया है? इसके बारे में हमने दोस्तों किस देश से इसकी, कौन से देश की संविधान से यह संविधान हमने अपनाया है? तो दोस्तों यह है यूएस, यूएस मतलब अमेरिका से, ठीक, अमेरिका से हमने यह संविधान लिया है। तो दोस्तों उन्नीस नंबर पर है राष्ट्रपति की सेवानिवृत्ति आयु क्या है? राष्ट्रपति की जो सेवानिवृत्ति कब तक वो अपने पद पर रह सकता है, कब तक सेवा कर सकता है? तो दोस्तों इसका कोई प्रावधान नहीं है, इसके बारे में कुछ नहीं कहा कि इनकी नो लिमिट, कोई सीमा इसकी नहीं है, चाहे जब भी वो बन सकता है राष्ट्रपति, ठीक। नंबर बीस पर है दोस्तों, प्रथम महिला जिन्होंने राष्ट्रपति चुनाव लड़ा, वो प्रथम महिला कौन थी जो जिन्होंने राष्ट्रपति चुनाव लड़ा था? तो दोस्तों वो थी लक्ष्मी सहगल। 2002 में 2002 में ये चुनाव लड़ी थी और मृत्यु इनकी 2013 में हुई थी, ठीक। इनके पति का नाम था प्रेम सहगल। ये पहले उनके प, ए, ए, इनके पति, इनके जो पति थे उनका नाम था प्रेम सहगल। और लक्ष्मी सहगल जो थी चुनाव लड़ने से पहले ये हिंद फौज की बी ग्रेड थी, हिंद हिंद फौज की क्या थी, बी ग्रेड थी, ठीक। उसके बाद इन्होंने राष्ट्रपति का वहाँ से इनका प्रमोट हुआ तो ये राष्ट्र महिला क्या कहते हैं राष्ट्रपति का चुनाव लड़ी, ठीक, और जीती भी थी। इक्कीस पर है दोस्तों, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति। भारत की हमारे देश के पूछता है, काफ़ी बार पूछा गया है कि नहीं, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन है? तो प्रतिभा सिंह पाटिल।
केला घर एकदम पक गा हवा।
भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? प्रतिभा सिंह पाटिल। प्रतिभा सिंह पाटिल। तो दोस्तों आज का ये टॉपिक हमारा यहीं तक था। दोस्तों ये हमारा राष्ट्रपति का लास्ट लास्ट टॉपिक था, यानी कि लास्ट स्टेज पर हम हैं, लास्ट था, ख़त्म है दोस्तों यहाँ के बाद। अब दोस्तों हम आप लोगों को अगले वीडियो में आप लोगों को उपराष्ट्रपति के बारे में पढ़ाएंगे, ठीक। तो दोस्तों अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, ठीक। दोस्तों वीडियो फास्ट थोड़ा हो जाता है तो आप लोग थोड़ा उसे स्लो करके आप देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। आराम आराम से आप लोग देखिएगा और समझिएगा। ओके, गुड बाय दोस्तों, जय हिंद साथियों।